Class four, subject Hindi. NCERT की बुक सुगम भारती का पाठ चौदह, नंदू की सूझबूझ। इस वीडियो में हम इस पाठ को कंप्लीट करेंगे। नंदू की सूझबूझ एक पाठ है जिसमें एक बच्चा है नंदू और उसकी जो होशियारी है मतलब उसने एक कठिन परिस्थिति में कैसे अपनी सूझबूझ मतलब अपनी बुद्धि का उपयोग किया, उसके बारे में बताया गया है। इसे लिखा है क्षमा शर्मा जी ने। और इस पाठ में हम यही देखेंगे कि जब कभी भी कोई विपत्ति आ जाए या हमें कोई परोपकार करना हो, उसके लिए तत्काल मतलब तुरंत निर्णय लेने की क्षमता कैसे होती है और हमें दूसरों के प्रति दया मतलब सहानुभूति होनी चाहिए, देश प्रेम, देशभक्ति हमारे अंदर होनी चाहिए। और भाषा की बात में हम देखेंगे शुद्ध वर्तनी मतलब शब्दों को सही करना, सही उनकी स्पेलिंग और मुहावरे, वचन और विराम चिन्हों का प्रयोग। तो पाठ को हम शुरू कर रहे हैं। नंदू ने स्कूल से घर लौटते ही आवाज़ लगाई, माँ, ओ माँ। मगर उसे माँ की आवाज़ कहीं से सुनाई नहीं दी। वह रसोई में गया, आँगन में तुलसी के बिरवे के पास गया। तुलसी का बिरवा मतलब तुलसी का कोट जो होता है, जहाँ पर तुलसी का पूजन किया जाता है, आँगन में जो क्यारी एक बनाई जाती है सिर्फ़ तुलसी के लिए, उसे बिरवा का, कहा जाता है। तो वो पास गया पर माँ कहीं भी दिखाई नहीं दी। वह जानवरों के बाड़े में गया तो लाल बछड़े ने उसे देखकर आवाज़ लगाई। मतलब नंदू के घर में गाय भी पाली गई थी तो उस गाय का एक बाड़ा था। तो जैसे ही वो वहाँ गया कि हो सकता है जब माँ घर में नहीं मिली, तुलसी के पास नहीं मिली है, आँगन में नहीं मिली है, तो कहीं वो बाड़े में तो नहीं और जैसे ही गई तो जो गाय का बछड़ा है, जो नंदू को पहचानता है, तो वो ज़ोर ज़ोर से नंदू को देखकर खुश होकर आवाज़ लगाने लगा, बा बा। नंदू ने उसकी नकल उतारी और बोला, माँ माँ, अरे भाई अभी नहीं, बाद में आकर तेरी गर्दन सहलाऊँगा। आखिर माँ कहाँ जा सकती है? नंदू टपाटप सीढ़ियाँ चढ़कर छत पर चला गया। अरे यह क्या, माँ तो मज़े से चारपाई पर लेटी पतंगों के लड़ते पेच देख रही थी। माँ और पतंगों के पेच? नंदू को अपनी आँखों पर विश्वास नहीं हुआ। वह माँ से बोला, माँ तुम यहाँ यहाँ क्या कर रही हो? पतंगों के पेच देख रही हूँ। देख तो आसमान में कैसे एक दूसरे के पीछे दौड़ती हैं, जैसे पकड़म पकड़ाई खेल रही हो, माँ ने बोली। तो यहाँ से यहाँ तक हमने ये देखा कि जैसे यहाँ पे एक्सक्लामेट एक्सक्लामेशन मतलब एक्सक्लामेटरी साइन लगा हुआ है, मतलब विस्मयादि बोधक चिन्ह, मतलब माँ और पतंगों के पेच, मतलब हम ये आश्चर्य हुआ नंदू को और उसने किस तरह से बोला, माँ और पतंगों के पेच। उसके बाद यह एक साधारण वाक्य है जिसमें पूर्ण विराम लगा हुआ है। और जैसे यहाँ पर वह प्रश्न कर रहा है अपनी माँ से, माँ तुम यहाँ क्या कर रही हो, तो देखिए यहाँ क्वेश्चन मार्क मतलब प्रश्नवाचक चिन्ह लगा है। तो ये हो गया विस्मयादि बोधक वाक्य हो गया और ये प्रश्न प्रश्नवाचक हो गया और ये साधारण वाक्य हुआ, सरल वाक्य। तो माँ ने क्या बोली, उसके प्रश्न का उत्तर दी कि मैं पतंगों के पेच को देख रही हूँ और आसमान में देखो कैसे लगती हैं, एक दूसरे के पीछे दौड़ती हो जैसे पकड़म पकड़ाई खेल रही हो। माँ तुमने कभी नहीं बताया कि तुम्हें भी पतंगे देखने का इतना शौक है, नंदू बोला। अब यहाँ पर नया चिन्ह देखिए, इसको हम कहते हैं इन्वर्टेड कॉमा या उद्धरण चिन्ह। ये डबल इन्वर्टेड कॉमा है। इन्वर्टेड कॉमा मतलब उद्धरण चिन्ह दो प्रकार के होते हैं, एक सिंगल एक डबल। तो आप यहाँ डबल देख रहे हैं, मतलब किसी भी सेंटेंस को यहाँ पर जोर देकर जब बताया जाता है तो उसमें इस तरह से इन्वर्टेड कॉमा लगता है। तो नंदू ने बोला, माँ तुमने कभी बताया नहीं कि तुम्हें भी पतंग देखने का इतना शौक है। माँ ने बोली, क्यों, जब मैं छोटी थी तो तेरे दोनों मामा मेरे हाथ में चरखी पकड़ा देते थे और खुद खूब पेंच लड़ाते थे। माँ बोली। तो माँ ने बताया कि जब बचपन में उनको भी बहुत शौक था। फिर तुम मुझे पतंग उड़ाने से क्यों मना करती हो, नंदू ने रूठते हुए कहा। यहाँ प्रश्नवाचक चिन्ह है और यहाँ पर इन्वर्टेड कॉमा का भी उपयोग किया गया है। नंदू ने रूठते मतलब गुस्सा होते हुए कहा, नाराज होते हुए कहा कि मुझे क्यों मना करती हो। आ, हाँ, क्योंकि तू अभी छोटा है, पतंग उड़ाते समय बच्चों को कुछ ध्यान तो रहता नहीं। माँ ने क्या किया, माँ को इसकी चिंता थी, नंदू अभी छोटा था तो इसलिए माँ ने अभी तक नंदू को पतंग उड़ाने से मना कर रखा था, क्योंकि कभी बच्चे छत पर, छोटे बच्चे यदि छत पर पतंग उड़ाएंगे तो हो सकता है उनको पतंग उड़ाते उड़ाते ध्यान ना रहे और वो गिर पड़े। अच्छा ठीक है, चलो मुझे खाने को तो भूख लगी है, फिर मुझे जाना है। नंदू नीचे उतरने लगा। कहाँ कहाँ जाना है, माँ ने पूछा। वापस स्कूल, कल के लिए सजावट करनी है, तुम जल्दी से खाना दो, शाम को लौटने में देर हो जाए तो फिक्र मत करना। माँ ने थाली में खाना परोस दिया। अरहर की दाल, अमिया और अमिया की चटनी देखकर नंदू की बाछें खिल गई। माँ उसे खाते देखती रही।
तो माँ ने क्या किया, थाली परोस दी और क्योंकि उसको वापस से स्कूल से ही आया था और फिर से उसको स्कूल किसी कार्यक्रम की सजावट के लिए जाना था। और उसके बाद उसने ये भी बता दिया था कि हम बच्चे सजावट के लिए जाएँगे और मुझे शाम को आने में देर हो जाए तो चिंता मत करना। और जैसे माँ ने थाली में खाना परोसा तो उसमें अरहर मतलब तुअर की दाल, जो पीली दाल होती है, वो दाल थी और आम की चटनी थी। वो देखकर नंदू एकदम खुश हो गया। तो यहाँ पर बाछे खिलना एक मुहावरा है। तो नंदू की बाछें खिल गई मतलब नंदू एकदम खुश हो गया। कई बार आपकी कोई फेवरेट डिश थाली में होती है और अचानक से आपके सामने आए तो आप बहुत खुश हो जाते हैं, बस उसी को कहते हैं बाछें खिलना। फिर बोला फिर सॉरी फिर बोली, शाम को तुझे आने में दे, ज़्यादा देर हो जाए तो बाऊजी को लेने भेज दूँ? तो माँ ने ये बोली कि शाम को ज़्यादा देर हो जाएगी तो क्या मैं उसके पापा को लेने उसे भेज दूँ? तो नंदू ने कहा, नहीं नहीं, मैं आ जाऊँगा, बाबूजी पूरे दिन के थके आएँगे। नंदू ने मना कर दिया। खाना खाने के बाद नंदू ने सारी झंडियाँ, खड़िया और गेरू लिया, फिर चल दिया। चलते वक्त माँ ने उसे एक रुपया दिया, अगर भूख लगे तो वह भुने चने खा ले। तो ये इससे समझ में आ रहा है कि स्वतंत्रता दिवस का कार्यक्रम हो सकता है अगले दिन, क्योंकि झंडिया, खड़िया, गेरू उसी दिन के लिए लगते हैं। घर से बाहर आकर नंदू पटरी पटरी चलने लगा। वह छोटा रास्ता था, यह रास्ता छोटा था। वह पटरी पटरी इसलिए जा रहा था, स्कूल जाने के एक या दो या तीन रास्ते हो सकते हैं। वो जल्दी पहुँचने के लिए छोटे रास्ते से जाने लगा, जो कि पटरियों के किनारे से होकर जाता था, पर वो पटरी पटरी होकर जाने लगा। पटरी क्या होती है? जिससे ट्रेन गुजरती है। पत्थरों पर उसके पैरों के खड़खड़ की आवाज़ आती। जब भी पटरियाँ होती हैं तो उसके आसपास बड़ी बड़ी गिट्टियाँ होती हैं और जब उस पर चलते हैं तो खड़खड़ की आवाज़ आती है। पटरी के नीचे हिस्से, पटरी के नीचे हरी घास में कई गौरैया कीड़ों की तलाश में थी। गौरैया क्या होती है? एक प्रकार की चिड़िया। तो चिड़िया क्या करती है? घास में कीड़ों की तलाश करती है और उनको चुनकर खाती है। तो पटरी के नीचे हरी घास में कई गौरैया कीड़ों की तलाश में थी। कहीं कहीं पानी भर जाने से नन्हे नन्हे तालाब बन गए थे। मेंढक गलफड़े फुलाकर किसी कुशल तैराक की तरह तैर रहे थे, क्योंकि ये अगस्त का समय है, मतलब जुलाई में और अगस्त में बारिश हुई है, तो जगह जगह छोटे छोटे से तालाब बन जाते हैं। मतलब जैसे कीचड़ इकट्ठा हो जाता है, पानी भर जाता है मिट्टी में जगह जगह, उसी को नन्हे नन्हे यानी छोटे छोटे तालाब कहा गया है और अक्सर आपको उसमें मेंढक देखने को मिलेंगे। नंदू ने छोटी सी कंकड़ी पानी में फेंकी तो वे छलांग लगाते हुए पानी में गायब हो गए। तो नंदू एक छोटा बच्चा है, उसको शरारत सूझी तो उसने एक छोटा सा कंकड़ उस पानी में फेंका तो तुरंत वहाँ से मेंढक उसमें पानी में गायब हो गए, क्योंकि आप जानते हैं कि मेंढक पानी में भी रह सकते हैं और ज़मीन पर भी रह सकते हैं। फिर वह आगे चल दिया। कल के समारोह में जो गाना गाना था, अचानक वह उसके होठों से फूट पड़ा। यानी उसको कल के समारोह मतलब कल जो नेक्स्ट फ़ंक्शन जो होने वाला था, उसके लिए उसको जो सॉन्ग उसने रेडी किया था, वो उसको गाने लगा। जब आपको भी कोई प्रिपरेशन कराते हैं तो आप भी दिन भर उसको गाते रहते हैं, बस उसी तरह से। हम भारत की फुलवारी के फूल बनेंगे न्यारे, हम चमकेंगे इस धरती पर जैसे चाँद सितारे। नंदू गुनगुना रहा था कि अचानक उसका पैर किसी चीज़ से टकराया और वह गिरते गिरते बचा। अरे यह क्या? पटरी के आसपास से पत्थर अलग पड़े थे। इसी तरह की उखड़ी पटरी से गाड़ी गुजरे तो गाड़ी पलट जाती है। तो क्या किसी ने जानबूझकर पटरी उखाड़ी है? किसने? क्यों? अचानक उसके पैरों के पास तार खिंचे और सिग्नल डाउन हो गया। ओह तो अब इतना समय भी नहीं कि वह स्टेशन मास्टर को जाकर इस बारे में कुछ बता सके। अब क्या होगा? कई लोग मर जाएँगे, घायल होंगे। उनका स्वतंत्रता दिवस कितना बुरा होगा। तार खींचना और सिग्नल डाउन होने का मतलब है कि आप देखेंगे कि पटरी के पास जगह जगह पोल्स मतलब खंबे होते हैं जिस पर सिग्नल होता है और ये सिग्नल अप एंड डाउन होता है। ये जब डाउन होता है मतलब इस रूट पर ट्रेन आने वाली है, नहीं तो वो अप रहता है और जैसे वो डाउन होता है तो उससे लगातार खिंच जाता है तो उससे समझ में आ जाता है कि ट्रेन आने वाली है। तो वो समझ गया कि एक महान विपत्ति यहाँ पर आने वाली है क्योंकि पटरी टूटी हुई है और ट्रेन इस पर से गुजरी तो कोई बड़ी दुर्घटना की आशंका है और वो हो सकती है क्योंकि पटरी टूटी हुई है, ट्रेन पटरियों पर ही चलती है। अब इसमें वो क्या कर सकता था, स्टेशन मास्टर को जाकर बताना चाहिए ताकि वो इसलिए कुछ काम कर सकें, लेकिन उतना भी समय नहीं हुआ तो अब होगा क्या, क्या करना चाहिए। तो उसने सोचा यदि दुर्घटना हो गई तो बहुत सारे लोग घायल हो जाएँगे, कितने सारे लोग मर जाएँगे और कल जो स्वतंत्रता दिवस है उनका ये स्वतंत्रता दिवस तो बहुत ही बुरा होगा, क्योंकि उसके मन में स्वतंत्रता दिवस के लिए बहुत उत्साह था। हर किसी के लिए स्वतंत्रता दिवस का दिन बहुत खास होता है और सभी के लिए वो दिन अच्छा नहीं रहेगा यदि ऐसी दुर्घटना हो जाती है तो। दूर उसे एक बड़ा सा काला गोला अपनी तरफ रेंगता दिखाई दिया। काला गोला का मतलब क्या था? दूर से, बहुत दूर से जब ट्रेन आती तो एक छोटा सा स्पॉट मतलब ब्लैक डॉट की तरह दिखती है। तो रेंगता इसलिए दिखाई दे रहा था क्योंकि आगे की तरफ बढ़ता हुआ धीरे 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 बड़ा होता हुआ और फिर स्पष्ट ट्रेन दिखने लगती है। गाड़ी आ रही थी, कैसे गाड़ी रुके वह उपाय सोचने लगा। अचानक उसकी नज़र बिल्कुल पटरी के पास लगे कीकर के पेड़ पर पड़ी। पटरी के आसपास अक्सर पेड़ होते हैं और कई पेड़ कांटेदार होते हैं। कांटेदार कीकर का पेड़, नंदू उस पर चढ़ने लगा। अब कांटेदार पेड़ पर चढ़ना मतलब बहुत ही कष्टदायक होता है। उसके सारे शरीर में कांटे चुभ गए, खून बहने लगा, लेकिन किसी तरह, किसी भी तरह गाड़ी को रोकना था, लोगों की जान बचानी थी। फिर उसने अपनी लाल झंडियों को एक जगह इकट्ठा किया और उन्हें ज़ोर ज़ोर से हिलाने लगा। नंदू को लगा कि गाड़ी नहीं रुकी, लेकिन गाड़ी एकदम झटके से रुक गई। इस तरह से उसने झंडियों को इकट्ठी कर कर पेड़ पे चढ़कर दूर से ही उसने झंडी दिखाई। लाल झंडी दिखाने का मतलब ये होता है, लाल खतरे का संकेत होता है। जब गार्ड ट्रेन के हरी झंडी दिखाते हैं तो ट्रेन आगे बढ़ती है और जब लाल झंडी दिखाते हैं तो ट्रेन रुक जाती है। तो उसने ऊंचाई पर चढ़ना क्यों ज़रूरी था? क्योंकि नीचे खड़े होकर वो लाल झंडी दिखाता तो ट्रेन के ड्राइवर और गार्ड वगैरह को नहीं दिख पाता। तो लाल झंडी दिखाकर उसने सिग्नल दिया कि खतरा है। जैसे ही उसकी लाल झंडी उन्हें दिख गई और ट्रेन किचकिचाकर रुक गई। किचकिचाकर क्यों रुक गई? क्योंकि उसमें सडन ब्रेक यानी अचानक से उसमें ब्रेक लगाए गए, जिससे उसकी किचकिचाहट की आवाज़ होती है। ड्राइवर के एक साथी ने नंदू को झाड़, झंडियाँ हिलाते देख लिया था। चारों तरफ़ अफरा तफरी मच गई। अफरा तफरी मचना का मतलब है कि दौड़ भाग होने लगी, क्या हो गया, क्या हो गया, सभी बेचैन हो गए। ड्राइवर, गार्ड और बहुत से यात्री नंदू के पास आए। उसके हाथ पैरों से खून रिस रहा था। ड्राइवर ने दूसरे लोगों की मदद से उसे नीचे उतारा। नंदू ने सारी बात बताई कि उसने ऐसा क्यों किया है, क्यों रुकवाया ट्रेन को। स्टेशन मास्टर साहब अपने साथियों के साथ दौड़े आए। घबराहट से नंदू की आँखों के आगे अंधेरा छा गया। बहुत घबरा गया तो लगभग उसे चक्कर सा आने लगा और उसकी आँखों के आगे अंधेरा छा गया। मेहनत से तैयार की उसकी सारी झंडियाँ फट चुकी थी। जब पंद्रह अगस्त के लिए उसने जो झंडियाँ बनाई हुई थी, उन्हें चिपका चिपका कर छोटी छोटी बाँस की लकड़ियों में उसने झंडियाँ बनाई हुई थी स्कूल में लगाने के लिए, वो सब फट चुकी थी। पर सभी लोग नंदू की तारीफ़ कर रहे थे, लेकिन उसे कुछ सुनाई नहीं दे रहा था क्योंकि घबराहट के कारण उसकी आँखों के सामने अंधेरा आ गया था मतलब उसे बेहोशी सी छा गई थी। उसे अस्पताल ले जाया गया, वहाँ डॉक्टर ने उसके घाव पर दवा लगाई और सुला दिया। शाम तक तो पूरे शहर में इस बात की खबर फैल चुकी थी। स्कूल के अध्यापक और प्रधानाचार्य तो गर्व से फूले नहीं समा रहे थे। बाबूजी नंदू के पास ही बैठे थे, उनकी आँखों में चमक थी। नंदू को ढेर से पुरस्कार दिए गए थे। उसके प्रधानाचार्य मतलब प्रिंसिपल सर ने अगले दिन स्वतंत्रता दिवस समारोह में के भाषणों में उसकी प्रशंसा की थी। प्रशंसा मतलब तारीफ़ की थी उसकी।
तो इस तरह से नंदू ने अपनी सूझबूझ दिखाई और तुरंत उसने निर्णय लिया कि उसे क्या करना चाहिए जिससे कि वो इन लोगों की, काफ़ी लोगों की जान बचा सके। तो इस इस तरह उसने अपनी देशभक्ति निभाई और इतने लोगों की जान बचाई। शब्दार्थ, बिरवा बिरवा मतलब पौधा। फिक्र, चिंता, बाछे खिलना, बहुत प्रसन्न होना। कुशल का अर्थ होता है निपुण मतलब दक्ष। फूले नहीं समाना, अति प्रसन्न होना, ये भी एक मुहावरा है। क्योंकि बेटे की इतनी तारीफ़ सुनकर बाबूजी फूले नहीं समा रहे थे। अनुभव विस्तार, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। का मेंढक गलफड़े फुलाकर कुशल तैराक की तरह तैर रहे थे। पटरी के नीचे हरी घास पर गौरैया कीड़े की तलाश में थी। घबराहट में नंदू की आँखों के आगे अंधेरा छा गया या उजाला छा गया? अंधेरा छा गया। बताइए, ये है प्रश्नों के उत्तर जिनको मौखिक पढ़ना है। नंदू कहाँ जा रहा था? उत्तर, नंदू स्कूल जा रहा था। नंदू की थाली में कौन कौन सी चीज़ें देखकर, नंदू थाली की कौन कौन सी चीज़ें देखकर खुश हो गया? अरहर की दाल और आम की चटनी। नंदू लाल झंडिया दिखाने के लिए कहाँ चढ़ गया? नंदू लाल झंडिया दिखाने के लिए कीकर के पेड़ पर चढ़ गया। लिखिए, आपको ये क, ख, ग, घ, इंगा इन प्रश्नों के आपको उत्तर लिखना है। पहला प्रश्न है, प्रश्न क, नंदू ने अपनी माँ को कहाँ कहाँ खोजा? नंदू ने अपनी माँ को रसोई में, आँगन में, तुलसी के पौधे के पास और फिर छत पर खोजा। माँ नंदू को पतंग उड़ाने से क्यों मना कर रही थी? उत्तर, माँ नंदू को पतंग उड़ाने से इसलिए मना कर रही थी क्योंकि अभी वह छोटा था, पतंग उड़ाते समय दुर्घटना का भय रहता है। दुर्घटना मतलब एक्सीडेंट। प्रश्न ग, नंदू ने पटरी के पास क्या देखा था? उत्तर, नंदू ने पटरी के आसपास पत्थर अलग पड़े देखे थे। प्रश्न घ, रेलगाड़ी को रोकने के लिए नंदू ने क्या किया? उत्तर, रेलगाड़ी को रोकने के लिए नंदू पटरी के पास कीकर के कांटेदार पेड़ पर चढ़ गया और लाल झंडियों को इकट्ठे करके उन्हें ज़ोर ज़ोर से हिलाने लगा, जिससे रेलगाड़ी को खतरे का संकेत मिले और रेलगाड़ी रुक जाए, क्योंकि लाल रंग खतरे का संकेत होता है और लाल झंडियाँ ऊंचाई से दिखाने पर रेलगाड़ी को दूर से संकेत दिया जा सकता था, क्योंकि काफ़ी दूर से ब्रेक लगाने पर ही ट्रेन रुकती है। तुरंत ब्रेक लगाने पर तो कोई भी गाड़ी नहीं रुक सकती है, तो इसलिए उस वह ऊंचाई पर चढ़ गया था जिससे कि दूर से ही लाल झंडियाँ वो दिखा सके। आखिरी प्रश्न, यदि नंदू गाड़ी रोकने का प्रयास नहीं करता तो क्या होता? उत्तर, यदि नंदू गाड़ी रोकने का प्रयास नहीं करता तो टूटी पटरी के कारण दुर्घटना हो जाती और कई लोग मौत के मुँह में समा जाते, कई घायल हो जाते और देश की संपत्ति का भी नुकसान होता। क्योंकि रेलगाड़ी क्या है, हमारे देश की संपत्ति है, उसको बचाना हम और देश की सभी संपत्तियों को बचाना हमारा कर्तव्य है।
भाषा की बात नंबर चार, शुद्ध उच्चारण कीजिए और लिखिए। शुद्ध उच्चारण करना है, जैसे यहाँ लिखा है गौरैया तो आप इसे दो बार लिखेंगे, आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। सीढ़ियों, गर्व, भाषण, झंडियों, डॉक्टर। भाषा की बात में है नंबर पाँच पर शुद्ध शब्द पर गोला लगाइए। गर्दन गर्दन, रगदन, तो ये क्या हुआ? गर्दन सही है। पतंग, पंतग, पतंगन, पतगन, तो ये क्या हुआ? पतंग सही है। स्वतंत्रता, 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 तो इसमें ये सही है। आधा सा व ता पर अम की बिंदी त्र और ता में आ की मात्रा। सकूल, स्कूल, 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 आधा सा का में ऊ की मात्रा, बड़े ऊ की मात्रा और ला। अब है भाषा की बात में नंबर छह, मुहावरे और उनके अर्थ की सही जोड़ी बनाइए। कुछ ऐसे शब्द होते हैं मुहावरे जो सुनने में कुछ अलग से लगते हैं, लेकिन इनका कुछ और मतलब होता है। बाछें खिलना, जैसे कि पाठ में आया है, प्रसन्न होना, आंखों का तारा बहुत प्यारा, जैसे माँ की आंखों के तारे होते हैं बच्चे, मतलब बहुत प्यारे होते हैं। उल्लू बनाना मतलब मूर्ख बनाना, आप कहते हैं ना मैंने तो तुझे उल्लू बनाया, मतलब मूर्ख बनाया। कमर कसना, तैयार होना, तो सच में कमर इसमें नहीं कसेंगे रस्सी से, मतलब है तैयार होना। कलई खुलना मतलब भेद खुल जाना, कोई सीक्रेट ओपन होना। नौ दो ग्यारह होना, भाग जाना। इसके बाद अगला है वाक्य पढ़िए और उसमें प्रयुक्त चिन्हों पर ध्यान दीजिए। देखिए आप बहुत ध्यान से ध्यान दीजिए, क्योंकि इस पाठ में आपको मुहावरे के प्रयोग के अलावा चिन्हों का प्रयोग सीखना है। क, मोहन स्कूल जाता है, यह एक सरल वाक्य है, बस इसमें पूर्ण विराम मतलब फुल स्टॉप लगा है। ख, क्या मोहन स्कूल जाता है, इसमें लगा है प्रश्नवाचक चिन्ह, क्योंकि ये क्या है, क्वेश्चन मार्क लगा है, ये क्वेश्चन है मतलब प्रश्न है। ग, अरे मोहन स्कूल जाता है, तो इसमें विस्मयादि बोधक चिन्ह लगा है। घ, श्यामा ने कहा मोहन स्कूल जाता है, इसमें उद्धरण चिन्ह मतलब सिंगल इन्वर्टेड कॉमा लगा है। इसमें एक कॉमा लगा के, कॉमा यानी अल्प विराम, अल्प विराम का अर्थ होता है कि यहाँ थोड़ा सा आपको रुकना है बोलते समय। और न, आखिरी है घंटी बजी, तो यहाँ पर अर्ध विराम लगा है, अल्प विराम से भी आधा। पूर्ण विराम का मतलब होता है पूरा रुकना, अल्प विराम का मतलब होता है थोड़ा रुकना, और अर्ध विराम है उससे भी कम रुकना, यानी कहाँ रुकना है, बोलने में। घंटी बजी, छात्र प्रार्थना स्थल पर आ गए। और यहाँ क्या अंतर था, श्यामा ने कहा मोहन स्कूल जाता है, वो एक स्टेटमेंट यानी एक वाक्य, अलग वाक्य जब बोला जाता है तब उसके पहले कॉमा लगता है और उसको स्पेशली बताने के लिए उसमें इन्वर्टेड कॉमा मतलब उद्धरण चिन्ह लगता है। तो कितने तरह के आपने चिन्ह इसमें पढ़ लिए, पूर्ण विराम, प्रश्नवाचक चिन्ह, उद्धरण चिन्ह।
अल्प विराम और अर्ध विराम। तो ये विराम चिन्ह है। हिंदी भाषा में विराम चिन्हों का प्रयोग होता है। विराम चिन्हों का प्रयोग करके भाषा जो है वो ज़्यादा प्रभावपूर्ण बनती है। यदि हम किसी पाठ को पढ़ रहे हैं या कोई भी टेक्स्ट को हम पढ़ रहे होते हैं तो उसमें कभी हम थोड़ा रुकते हैं, कभी कम रुकते हैं, कभी प्रश्न पूछते हैं, कभी आश्चर्य बताते हैं, कभी खुश होते हैं, कभी दुखी होते हैं, तो वो सब हमारे बोलने से पता चल जाता है और लिखते समय वही काम कौन करते हैं, ये विराम चिन्ह करते हैं। तो ये है वो विराम चिन्ह। जैसे कि सबसे पहले आपने ये पूर्ण विराम देखा है, पूर्ण विराम चिन्ह मतलब इसे फुल स्टॉप कहा जाता है। अर्ध विराम चिन्ह ये मतलब एक डॉट और एक कॉमा, तो ये सेमी कॉलन कहलाता है। और अल्प विराम चिन्ह मतलब थोड़ा रुकना, अर्ध विराम में उससे भी कम रुकना है। प्रश्नवाचक चिन्ह मतलब साइन ऑफ इंटरोगेशन मतलब क्वेश्चन मार्क, विस्मयादि बोधक चिन्ह साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन मतलब इस तरह का चिन्ह ये जो होता है, एक लाइन और उसके नीचे एक डॉट जो होती है विस्मयादि बोधक, इस चिन्ह का उपयोग हम तब करते हैं जैसे किसी को आप बोल रहे हैं बधाई हो, या फिर दुख व्यक्त कर रहे हो, खुशी व्यक्त कर रहे हो, आश्चर्य आपको हो रहा अरे ऐसे कैसे हो गया इस तरह से, या दुख व्यक्त कर रहे हो यह कैसे हुआ, तो उसमें आप इस तरह का एक्सक्लेमेशन मतलब विस्मयादि बोधक चिन्ह को उपयोग करते हैं। उद्धरण चिन्ह, उद्धरण चिन्ह का मतलब होता है इन्वर्टेड कॉमास। जैसे कि कोई स्पेशल सेंटेंस बोलना हो कि उसने कहा मोहन जाता है, तो उसमें या तो आप ये डबल इन्वर्टेड कॉमा यूज़ कर रहे हैं, और किसी को आप स्पेशली बताना है कि कोई नाम उसको ये भी कहा जाता है तो उसको सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में आप इस तरह से बताते हैं। निर्देशक या रेखिका चिन्ह साइन ऑफ डैश, जैसे आना जाना, खाना पीना, माता पिता, तो इस तरह के डैश यूज़ करते हैं। विवरण चिन्ह, विवरण चिन्ह मतलब कोलन डैश, ये दो डॉट और उसके बाद आपको एक डैश दिखेगा, ये है विवरण चिन्ह। अपूर्ण विराम चिन्ह मतलब only colon, sign of colon, अपूर्ण विराम है ये और इसमें दो डॉट लगते हैं। योजक विराम चिन्ह मतलब साइन ऑफ हाइफन, एक छोटा डैश की तरह होता है, ये है साइन ऑफ हाइफन। अब इन्हीं विराम चिन्हों का उपयोग करके हमको इस नंबर सेवन को सॉल्व करना है। नीचे लिखे गद्यांश में, गद्यांश क्या होता है, जो टेक्स्ट लिखा है ना, मतलब यदि कोई बातें वाक्यों में लिखी हुई है, कविता में नहीं लिखी है तो वो गद्यांश, और कविता में लिखी होती है तो वो होते हैं पद्यांश। तो ये गद्यांश है। तो नीचे लिखे गद्यांश में यथा स्थान उपयुक्त विराम चिन्हों का प्रयोग कीजिए। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है, इसको मैं किस प्रकार पढ़ूंगी। नंदू स्कूल जा रहा था, रास्ते में उसने देखा कि पटरी के आसपास के पत्थर अलग पड़े थे, पटरी उखड़ी हुई थी। उसने सोचा अरे यदि गाड़ी आ गई तो क्या होगा। वह क्षण भर रुका, पेड़ पर चढ़ गया, उसने लाल झंडियां हिलाना प्रारंभ कर दिया। तो इसको हमने रेगुलर पढ़ दिया, लेकिन इसमें कोई भी भाव नहीं आए हैं। लेकिन यदि हम इसमें ठीक से विराम चिन्हों का उपयोग करें तो ये जो भाषा है, ये जो गद्यांश है, बहुत ही भावपूर्ण हो जाएगा। इस तरह से नंदू स्कूल जा रहा था।
रास्ते में उसने देखा कि पटरी के आसपास से पत्थर अलग पड़े थे। पटरी उखड़ी हुई थी। उसने सोचा, अरे, यदि गाड़ी आ गई तो क्या होगा? वह क्षण भर रुका, पेड़ पर चढ़ गया। उसने लाल झंडियाँ हिलाना प्रारंभ कर दिया। तो यहाँ पर हमने क्या किया? इन वाक्यों में हमने क्या किया? इससे कैसे अलग है? इस जगह पर हमने यहाँ क्या उपयोग किया? एक पूर्ण विराम मतलब फुल स्टॉप, की के बाद हमने एक कॉमा, जिससे कि हम थोड़ा सा रुके बोलने में, और पटरी आसपास पत्थर अलग पड़े थे। यहाँ पर वाक्य पूरा हो रहा है तो हमने फिर पूर्ण विराम का उपयोग किया। पटरी उखड़ी हुई थी, तो उखड़ी हुई पटरी थी, ये भी वाक्य पूर्ण दिख रहा है। उसने सोचा, तो यहाँ हमने किसका उपयोग किया? कॉमा का उपयोग किया है। अरे यदि गाड़ी आ गई, हम अरे के बाद भी विस्मयादि बोधक चिन्ह का उपयोग कर सकते थे। यदि गाड़ी आ गई तो क्या होगा? तो होगा के बाद भी हम कर सकते थे, या तो वहां या यहाँ। वह क्षण भर रुका, तो रुकने के बाद हम बोलने में भी थोड़ा सा रुक रहे हैं, तो इसलिए हमने यहाँ कॉमा लगा दिया। पेड़ पर चढ़ गया, तो यहाँ हमने लगा दिया पूर्ण विराम। उसने लाल झंडियां हिलाना आरंभ कर दिया। तो इस तरह से हमने इस भाषा को बहुत ही भावपूर्ण बना दिया। नंबर आठ, उदाहरण के अनुसार समझिए और लिखिए। पुस्तक पुस्तकें, यानी एक वचन से बहुवचन बना रहे। किस तरह से कि ये शब्द हमें आखिरी वाले अक्षर इन शब्दों के हमें बिना मात्रा के दिख रहे हैं, हमें इसमें एक ही मात्रा और अम की बिंदी लगाकर बहुवचन बनाना है। पुस्तक पुस्तकें, पतंग पतंगे, सड़क सड़कें, रात रातें, अम की बिंदी जरूर लगाना है, भूलना नहीं है। आंख आंखें, बहन बहनें, संतरा संतरे, कपड़ा कपड़े। जब अम की बिंदी होती है ना तो हम उसमें नाक का भी उपयोग कर रहे होते हैं। ये अम की बिंदी वाले बहुवचन और बिना अम की बिंदी यानी अनुस्वार वाले बहुवचन में यही अंतर होता है। कपड़े बोलेंगे तो नाक का उपयोग नहीं होगा, कपड़े बोलेंगे तो नाक का उपयोग होगा। अब करने की बारी, ये आपका सेल्फ वर्क है कि पंद्रह अगस्त की तैयारी आप किस प्रकार करते हैं और राष्ट्रीय त्योहारों के पर समूह चर्चा कीजिए। राष्ट्रीय त्यौहार आप जानते हैं तीन होते हैं, स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्र दिवस और गांधी जयंती। साथियों या परिचित लोगों के साथ ऐसी घटना के बारे में पूछताछ कीजिए जैसे नंदू ने अपनी सूझबूझ का परिचय दिया हो। क्या आपके आसपास भी ऐसा कोई बच्चा या ऐसा कोई पर्सन है जिसने ऐसा कुछ देशभक्ति का काम किया हो या लोगों की जान बचाई हो? अपने प्रदेश में गत वर्ष वीरता पुरस्कार प्राप्त करने वाले बालकों की सूची बनाई है। हर वर्ष कुछ लोगों को वीरता का पुरस्कार मिलता है, जिन्होंने अपनी जान जोखिम में डालकर या फिर अपनी सूझबूझ से कई लोगों की जान बचाई होती है। तो ऐसे बालकों की आप सूची बना सकते हैं पता करके। तो ये आपका पाठ पूरा हो गया है। धन्यवाद।